सेना भर्ती में घोटाले को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। जी हां, आपको बता दें, सेना भर्ती घोटाले में सोमवार को सीबीआई ने ताबड़तोड़ छापेमारी की है। मामले में सेना के सत्रह अधिकारियों के खिलाफ सीबीआई ने अब केस दर्ज कर लिया है। जिन अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है, उनमें लेफ्टिनेंट कर्नल, मेजर, नायब सूबेदार व सिपाही रैंक के सेना के जवान शामिल है। इसके अलावा कई अन्य लोगों के खिलाफ भी सीबीआई ने केस दर्ज किया है। आपको बता दें कि इस घोटाले में एजेंसी ने आज देश भर में 30 जगहों पर छापेमारी की है। मामले में आज कपूरथला, बठिंडा, दिल्ली, कैथल, पलवल, लखनऊ, बरेली, गोरखपुर, विशाखापट्टनम और जयपुर, गुवाहाटी, जोरहाट आदि शहरों में सीबीआई ने छापेमारी की है। सीबीआई के अनुसार मामले में कई संवेदनशील दस्तावेज भी बरामद हुए हैं। एसएसबी के जरिए होने वाली भर्ती घोटाले को लेकर सीबीआई ने सेना के पांच लेफ्टिनेंट कर्नल के अलावा कई अन्य सैन्य अधिकारियों और उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। इससे पहले पुणे की एक अदालत ने सेना भर्ती परीक्षा प्रश्न पत्र लीक होने के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए सेना के मेजर रैंक के दो अधिकारियों की पुलिस हिरासत सोमवार को 20 मार्च तक के लिए बढ़ा दी है। आपको बता दें कि पुणे पुलिस ने मेजर वसंत विजय किलारी 45 और मेजर तिरु मुरुगन थांगवेलु सैंतालीस को भर्ती घोटाले में गिरफ्तार किया था। जी हां, आपको याद दिला दें कि कुछ समय पहले यानी पिछले माह की 28 तारीख को सेना भर्ती लिखित परीक्षा होनी थी, लेकिन जीडी की परीक्षा को स्थगित करना पड़ा था। कारण ये रहा था कि पुणे से सेना भर्ती का जो पेपर था वह लीक हुआ था, आउट कर दिया गया था, जिसके बाद से उस मामले में कार्रवाई हुई है और जिन अधिकारियों को उस मामले में गिरफ्तार किया गया था अब उनकी गिरफ्तारी, उनकी रिमांड पुलिस हिरासत को और बढ़ा दिया गया है। तो साथियों, जैसे ही धांधली के इस घोटाले के बारे में जो भी अपडेट होगी हम आप तक जल्द ही अपडेट पहुंचाएंगे।